हेलो व्योर्स वेल्कम बैक टू मैं चानल सो आज का टॉपिक है फिंगर अपैकर्स तो अगर आप नहीं है तो आप प्लेलिस्ट यह और वीडियो को आप लाइन से देख सकते हो इससे जो भी प्रिवेश क्लांसे हुए थे वो सभी मैंने प्लेलिस्ट में आड़ कर चुकी थी तो यहाँ पे भी हम बिग फ्रेंट के और थोड़े फॉर्मलास यूज़ करके प्रॉब्लम्स को सॉल करेंगे तो मैंने अल्रेडे प्रिवेश वीडियो में बताई थी बिग फ्रेंट क्या है और कॉंप्लिमेंटरी विद रस्पेक्ट क्या है यह सारे चीज़े में लास्ट अर्लियर वीडियो में आपको बताई है तो यहाँ पर यही फॉर्मलास नहीं जो भी हम प्रिवियस क्लास में सिखे थे बिग स्मॉल फ्रेंट फॉर्मलास डारेक्ट में तर भी हमें यूज़ करना होगा तो अगर आपके पास वह देखना है फिर बाद में स्मॉल फ्रेंट फिर बाद में बिग फ्रेंट तो यह सारी चीज़े में आपको अर्लियर वीडियो में अल्रेडी समझा चुकी थी तो यहाँ पर हम डायरेक्ट प्रॉब्लम्स करेंगे 5 इन प्लस 5 तो प्लस 5 कैसे आड़ करें अल्री हम फोर तक फाम्मला देख चुके है अल्लियर वीडियो में इस वीडियो पर मैं फैसे कॉंसेंट्रेट करूंगी सो फै कैसे एड़ करते हैं प्लस 10 माइनिस फाइड तो हमें पांच आड़ करने के लिए कॉमन फ्रेंट दस को आड़ करन होगा वह ऐसे हमें फाइब आएगा सो फ्लस 10 माइनिस फाइल देन अगें फाइल फिर एक बार हमें फाइड करना होगा इस बार हमें फाइल अवालेबल है तो हम डिरेक्ट में तर से आड़ कर सकते हैं देखा आपने पहला मैंने बिक्रेंट यूज किया अब यहाँ पर ड हम नेक्स्ट वर्शन फाइब प्लस टू थि यू थें प्लस 5 कैसे आड़ करें प्लस 10 माइनिस फाइब फाइब फ्लस 4 प्लस 4 कैसे आड़ करें तो हम डिरेक्ट याइड नहीं कर सकते तो हमें क्या करना चाहिए श्मॉल फ्रेंट देखना चाहिए पाइब आवालेबल है तो मतलब श्वार्फ्रेंट हम यूज कर सकते हैं तो उन प्लस फाइब माइनस वन अगर चाहे तो आप उस फॉर्मॉलास को भी यहां पे रखिया और प्रॉब्लम सॉल कीजिए so 1 6 16 then next question 8 minus 3 then plus 5 plus 10 minus 5 then plus 2 so answer is 1 2 12 okay next question 9 plus 6 plus 6 कैसे आड़ करें अभी हम फॉम्ला चेंज करें so plus 10 minus 4 तो 10 आड़ करो और 4 को सब्ट्रैक्ट करो ठीक है next minus 5 डिरेक्ट आड़ सकते है next plus 3 हम डिरेक्ट आड़ कर सकते हैं so answer 1 3 13 next question 4 plus 6 फिर से plus 6 के लिए बिग फ्रेंड क्यूंकि स्मॉल फ्रेंड में हमें 5 के उपर फॉर्मॉलास नहीं है तो आगर 5 के उपर वाल्यू साते हैं हमें डिरेक्ट बिग फ्रेंड आड़ करना होगा so plus 2 डिरेक्ट then plus 3 plus 3 के लिए हम डिरेक्ट नहीं कर सकते तो हम स्मॉल फ्रेंड को देखेंगे yes 5 available है तो plus 5 minus 2 so the answer is 1 5 15 next question 6 plus 3 direct फिर से plus 6 so plus 6 के लिए plus 10 minus 4 क्योंकि डिरेक्ट हम नहीं कर पाते हैं next minus 3 so minus 3 के लिए 3 bits अवालोगूल नहीं है तो हम 5 को यूज करेंगे small friend formula negative में so minus 5 plus 2 तो answer कितना है 1 2 12 next question 8 plus 7 plus 7 मदलब plus 10 minus 3 that हम याड नहीं कर पाएंगे small friend में हमें 7 का formula नहीं होंगे तो plus 10 minus 7 sorry minus 3 अगर आप ध्यान दिया तो यहाँ पे हमें formula चेंज किया अब हम यूज करेंगे plus 7 equal to plus 10 minus 3 then plus 2 then plus 1 so the answer is 1 8 18 next question 9 plus 7 plus 10 minus 3 again minus 3 minus 3 या minus 5 minus 3 minus 5 plus 2 then plus 2 फिर से plus 2 के लिए फिर से small friend plus 5 minus 3 तो हमारा answer है 1 5 15 13 next question next question 7 plus 2 then plus 7 plus 10 minus 3 then minus 3 minus 5 plus 2 so the answer is so the answer is 1 3 13 next question 5 plus 2 plus 2 then plus 8 plus 8 या plus 10 minus 2 8 next minus नंबर कितना है नंबर कितना है तो मैंने 5 कार रहे प्लस 4 आइड करें मतला 1 मैंने 1 है नंबर या तो इसलिए मैंने 4 आइड किया तो आंसर है 1 4 14 हा नंबर कितना है हा नंबर कितना है plus 9 plus 10 minus 1 then again plus 1 then again plus 9 again plus 10 minus 1 so the answer is 2 2 22 next question मैं क्रोस्ट वरिफय करें okay next question 4 plus 9 plus 9 के लिए plus 10 minus 1 then again minus 2 then again plus 9 plus 10 minus 1 so the answer is 2 0 20 next question next question plus 9 plus 10 minus 1 then plus 2 then plus 9 so again for plus 9 plus 10 minus 1 so the answer is 2 6 26 यह है आज के प्रॉब्लम्स हमने सभी फ्रॉब्लम्स को यूज करते हुए at least 3-3 फ्रॉब्लम्स हमने किया था तो सारे बिग फ्रॉब्लम्स के फ्रॉब्लम्स मैंने यूज करके प्रॉब्लम्स की थी I hope सभी प्रॉब्लम्स आपको अच्छे से समझाया होगा जब भी हम प्रॉब्लम्स solve करते हैं इसी तरह हमें solve करना होगा पहला हम direct method को देखेंगे उसके बाद में हम small friend को देखेंगे उसके बाद में हम big friend को use करने की कोशिश करेंगे इन तीनों formula के साथ हम problem solve करने की कोशिश करेंगे बट हमें और एक method भी सीखना होगा तब ही हमारा पूरा addition concept खतम होता है So that's it for today I hope आपको सभी problem सचे से समझ आए होगी अगर कुछ doubt है तो मुझे comment कर देना Thanks for watching, see you in the next video Bye Bye Don't forget, A.G.C. just number, happy learning